Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जी सुबह का टाइम है और ये वीडियो है Raksha Bandhan के दिन का, तो आप सभी को Raksha Bandhan की ढेर सारी शुभकामनाएं। वैसे तो Raksha Bandhan अब जा चुका है और आप सब ने Raksha Bandhan में कितना एंजॉय करा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Raksha Bandhan की सुबह मैं काफ़ी जल्दी उठ गई थी, पाँच बजे उठ गई थी मैं। नींद ना काफ़ी जल्दी खुल गई थी मेरी, क्योंकि त्यौहार के दिन एक अलग सी ही रौनक होती है। एक दिन पहले से ही ना थोड़ा सा रहता है कि त्यौहार है त्यौहार है, जिसकी वजह से सुबह मैं जल्दी उठ गई थी और मुझे सारे काम अपने जल्दी जल्दी निपटाने थे आज। तो बच्चों की छुट्टी थी और मैंने सुबह सुबह उठकर सबसे पहले आज नहा लिया था, क्योंकि आज ये था सबसे पहले नहा धो के ना उसके बाद ही मैं अपने सारे काम शुरू करूँगी। तो नहा लिया है मैंने और नहा के सबसे पहले मैंने खीर चढ़ा दी थी गैस पे बनने के लिए, क्योंकि खीर बनने में ना आराम से आपको डेढ़ से दो घंटा लग जाता है। हल्के आंच पे खीर को पकना होता है, उसमें टाइम काफ़ी ज़्यादा लग जाता है। तो मैंने खीर चढ़ा रखी है गैस पे, बीच बीच में मैं खीर को चेक करती रहूँगी। अभी मैं खीर को चेक करके आ गई हूँ और अब इतनी देर में हस्बैंड जी के कपड़ों में कर लूँगी प्रेस, क्योंकि बच्चों की तो छुट्टी थी और आप सबको पता है मेरे हस्बैंड का काम ऐसा है कि छुट्टी एक दिन भी उनकी नहीं होती है, उनको ज़रूर जाना पड़ता है ऑफिस, चाहे कितनी भी छुट्टियाँ हो किसी की भी। पर हॉस्पिटल वगैरह होटल ऐसी चीज़ें होती हैं ना जो कभी बंद नहीं होते हैं। तो हस्बैंड तो ऑफिस जाएंगे, इसलिए उनको पहले मैं ऑफिस भेज दूंगी। उसके बाद बाकी के सारे काम घर के होंगे। अभी घर की साफ़ सफाई भी नहीं हो रखी है, बस मैंने सुबह सुबह आज जल्दी उठ के नहा लिया था, उसके बाद ही सोचा सारे कामों को करूँगी। नहाने के बाद मैं किचन में गई हूँ सबसे पहले और किचन में जाके मैंने पूरे किचन को साफ़ करा है। वैसे तो मैं किचन को रात को साफ़ करके ही सोती हूँ, पर जैसे त्यौहार का दिन है तो मैंने सुबह उठ के एक बार पूरे किचन में काउंटर टॉप वगैरह में ना गीले कपड़े से पूरे किचन को साफ़ कर लिया था, क्योंकि आज जो भी खाना बनेगा मंदिर में भोग लगेगा, तो इसीलिए मंदिर को पहले मैंने साफ़ कर लिया था। उसके बाद ही मैं खाना बनाना शुरू करूँगी। तो मैं खाली खीर का भोग लगाने वाली हूँ और जैसे Raksha Bandhan का दिन है तो चाहे आप बाहर से कितनी भी मिठाइयाँ वगैरह ले लो, पर घर में कुछ ना कुछ मीठा ज़रूर बनाना चाहिए और मैं हर साल बनाती भी हूँ। घेवर बनाने का सोच रही थी मैं, पर नहीं हो पाया। खैर चलिए कोई बात नहीं, जितना आपसे हो सके वो काम तो कर लेना चाहिए। और आज मैंने सारे काम जल्दी जल्दी अपने निपटाए हैं। सुबह के काम मतलब जल्दी जल्दी निपटाने की पूरी कोशिश करी है। वैसे तो आज राखी का भी ऐसे ही था, डेढ़ बजे के बाद ही सब लोग राखी बांध रहे थे और मुझे पता भी नहीं था, मुझे सुबह ही पता चला। आज हस्बैंड जी जब ऑफिस जा रहे थे तो उन्होंने ही बोला कि डेढ़ बजे के बाद ही राखी बांधनी है, तो मुझे तो पता भी नहीं था। मैंने कहा चलो ठीक है, फिर डेढ़ बजे के बाद बांधनी है तो फिर आराम से ही काम करेंगे, क्योंकि सुबह सुबह त्यौहार होता है ना तो थोड़ा भाग दौड़ ज़्यादा रहती है। तो इसीलिए सोचा पहले पतिदेव को आराम से ऑफिस भेज दूँ, खाना पीना खिला के, उसके बाद अपना आराम से हम त्यौहार एंजॉय करेंगे, क्योंकि फिर टाइम अभी काफ़ी था, डेढ़ बजे तक तो लंच भी बन जाता है। यहाँ पे देखिए मैं बीच बीच में खीर को ना चेक करती रहूँगी। कई बार मैं खीर को सीधा ना चावल बॉईल करके उसके बाद दूध उबाला उसमें डाल के खीर बनाती हूँ, पर वो ना खीर का मज़ा बिल्कुल नहीं आता उसमें। उसमें लगता है बस आपने चावल उबाले और उसमें दूध डाल के चीनी डाल के खा लिया। पर अगर आप इस तरीके से खीर बनाते हैं, चावल को कच्चा कर, कच्चे चावल को जैसे उबलते हुए दूध में डाल के फिर आप खीर बनाते हैं ना, इसमें टाइम तो खैर काफ़ी लग जाता है, पर खीर का असली मज़ा ऐसे ही आता है। तो आज मैंने ऐसी ही खीर बनाई थी और आगे भी मैं हमेशा ऐसी ही बनाऊंगी, क्योंकि ऐसे खीर का टेस्ट अच्छा आता है। वैसे तो लगता है बस उबले हुए चावल आपने खा लिए हैं, बिल्कुल भी अच्छा टेस्ट नहीं आता वैसे खीर का। तो देखिए एक साइड मैंने खीर पकने के लिए छोड़ी है हल्की आंच पे, दूसरी साइड यहाँ पे मैंने काले चने और आलू उबाल दिए थे सुबह ही। दोनों बच्चों से सुबह पूछ लिया था मैंने, रात को ही पूछ लिया था मतलब कि कल क्या बनाऊँ, तो दोनों बच्चों की फरमाइश थी कि मम्मा काले चने और पूड़ी बनाना आप। पूड़ी मेरे बच्चों को बहुत पसंद है और हम उत्तराखंडियों में होता भी है, चाहे कोई भी त्यौहार होना, तो बोलते हैं कि जैसे पकौड़ी बना लो या फिर पूड़ी बना लो, तो वो बोलते हैं ना धुएँ का, तेल का धुआं उठना घर में, तो उस तरीके का हमारे घर हमारे पहाड़ में बोलते हैं कि तेल की जो तेल का जो धुआं होता है वो त्यौहार के दिन घर में ज़रूर आना चाहिए। तो इसीलिए कुछ ना कुछ ना पकवान ऐसा बनता है जो कि फ्राई करके बनाई जाती हैं। तो मैंने कहा चलिए त्यौहार है तो क्यों ना पूड़ियाँ बना दूँ, साथ में छोले या फिर चने कुछ भी बना लो ना, तो पूड़ियों के साथ कॉम्बिनेशन भी अच्छा लगता है। और साथ में मैंने थोड़ा सा खीर बना ली थी। तो चने मैंने कल रात को भिगो रख भिगोने के लिए रख दिए थे, जैसे ही बच्चों ने बोल दिया था कि मम्मा चने बनाना। तो आज का तो दिन ही भाई बहन का होता है, तो जो उन दोनों को खाने का मन था वही मैं बनाने वाली हूँ। साथ में देखिए मैंने चनों में तड़का लगा दिया है और खीर भी हमारी खीर मतलब बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। तो यहाँ पे मुझको ना थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डालने थे खीर में, तो जैसे हमें ड्राई फ्रूट डालने होते हैं ना तो हमें उनको कद्दूकस करना पड़ता है या तो बारीक बारीक कट करना पड़ता है। तो इस तरीके से आप अगर कोई भी प्लास्टिक की पन्नी लेंगे, उसमें आप किसी की भी हेल्प से, जैसे आपके पास बेलन है या फिर सिलबट्टा जो होता है, बट्टा होता है सिल का वो है, उससे आप इस तरीके से कूट लेंगे ना तो बहुत बारीक से कूट के ये तैयार हो जाते हैं। और काटने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, काफ़ी टाइम लगता है। ऐसे आप एक सेकंड में ही इनको कूट के अलग करेंगे और काफ़ी अच्छा जो है ये कूट के तैयार होते हैं और ऊपर से डाल के ना काफ़ी अच्छे लगते हैं। खीर में मैंने डाल दी है चीनी, चीनी मैं पहले नहीं डालती हूँ, मैं लास्ट में डालती हूँ जब गैस को बंद कर देती हूँ। और मेरे पास इलायची पाउडर नहीं था तो मेरे पास साबुत इलायची थी, तो मैंने इलायची को हल्का सा कूट लिया है। बिल्कुल इसका जो अंदर के दाने होते हैं ना उनको भी अच्छे से कूटना है ताकि खीर में इलायची का अच्छा सा टेस्ट आए। बहुत अच्छा लगता है इलायची का टेस्ट खीर में।
तो देखिए मैंने इलायची डाल दी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ऊपर से ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे जो हमने कूट के तैयार करे थे। इसमें काजू, किशमिश और बादाम तीनों चीज़ें थी, तो मैंने तीनों चीज़ों को ना कूट लिया था और कूट के जितना आपका मन करे उतना आप डाल सकते हैं। ऊपर से लास्ट में ना इसमें एक चम्मच आप घी भी डाल सकते हैं। मैं हमेशा डालती हूँ, काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है घी डाल के भी। और एकदम स्वादिष्ट सी खीर बन के बिल्कुल तैयार है। खीर मैं जल्दी बना दी थी क्योंकि खीर ना ठंडी ठंडी अच्छी लगती है, गरम गरम खाने में अच्छी नहीं लगती। तो खीर अब थोड़ा देर ठंडी होती रहेगी, फिर हम इसको आराम से इंजॉय करेंगे। यहाँ पे सुबह से काम में लगी हूँ, चाय पीने का भी टाइम नहीं था मेरे पास आज। तो अब मैं आराम से अपने लिए एक कप चाय बना के मैंने अपनी चाय पी है। उससे पहले मैंने हस्बैंड जी को ऑफिस भेज दिया था, तो वो चले गए थे टाइम से। उसके बाद मैंने अपने लिए चाय बनाई है, नहीं तो सुबह उठ के सबसे पहले मैं चाय पीती हूँ, पर आज नहीं पी थी क्योंकि आज टाइम ही नहीं मिला चाय पीने का भी। सुबह मैंने जल्दी जल्दी जो है खाना बना लिया था सबसे पहले आज नहाने के बाद। अब जो है झाड़ू भी लग गई थी पूरे घर में। झाड़ू मैंने सुबह सबसे पहले झाड़ू ही लगाई पूरे घर में। झाड़ू लगाने के बाद ही मैंने नहाने गई थी मैं, और फिर जो है पोछा लगाने का काम बचता है क्योंकि सुबह की बासी झाड़ू तो आपको लगा ही लेनी चाहिए। तो मैंने पूरे घर में अच्छे से ही झाड़ू लगा ली थी, तो दोबारा से झाड़ू लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। फिर मैंने पूरे घर में पोछा लगाया और जब तक मैं पोछा लगा रही थी तब तक मेरे देवर जी और देवरानी जी भी घर पे आ गए थे, क्योंकि यहाँ पे और तो हम लोगों का कोई आने जाने वाला है नहीं, बस मेरे देवर लोग आ जाते हैं और चाहे कोई भी त्यौहार हो मतलब हम दोनों मिलके साथ में ही इंजॉय करते हैं उसको। और रक्षाबंधन में तो इतने सारे भाई बहन हैं भगवान की दया से कि बहुत ज़्यादा भाई बहन हैं मायके में, ससुराल में, हर जगह पर। वही है कि यहाँ हर जगह हर बार ना आना जाना पॉसिबल नहीं होता। अभी बच्चों की छुट्टियाँ भी नहीं थी तो मैं भी नहीं जा पाई, तो इसलिए खैर कोई बात नहीं, राखी हम लोग एक दूसरे को भेज देते हैं तो राखियाँ जो है बांध लेते हैं ऐसे ही। तो हम ही लोग थे, मैं और देवर जी लोग। तो निक्की आ रखी है इधर क्योंकि वो भी अक्रिस को राखी बांधती है, तो दोनों बहनें हैं अक्रिस की जो उसको राखी बांधेंगी। तो वो लोग आ गए थे। मैंने कहा चलो राखी में तो अभी टाइम था, डेढ़ बजे के बाद ही बांधनी थी, तो मैंने नाश्ते में सबके लिए पूड़ियाँ छान ली है यहाँ पे, और बाकी तो खाना बन ही गया था, सब्जी भी बन गई थी, खीर भी बन गई थी। अब मुझे गर्मा गर्म पूड़ियाँ बनानी थी। पूड़ियाँ मैंने उनका वेट ही करी थी, मैंने कहा आएंगे ना तो गरम गरम ही बना के खिलाऊंगी। वो लोग नाश्ता करके आए थे, वैसे मुझे नहीं पता था कि नाश्ता करके आएंगे, मुझे तो ये था कि त्यौहार का दिन है तो सभी लोग साथ में बैठ के ही खाना खाएंगे, पर वो लोग बोल रहे थे कि हम नाश्ता करके आ गए हैं। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, करके आ भी गए हो तो मैंने तो सबके लिए बना रखा है, तो आप लोग एक एक दो दो पूड़ी जितनी आपको खानी है ना उतनी पूड़ियाँ खा लेना। तो यहाँ पे मैं सबके लिए नाश्ते के लिए गर्मा गर्म पूड़ियाँ छान रही हूँ। और बस त्यौहार ऐसे ही मनाते हैं हम लोग। मेरे कई सब्सक्राइबर बोलते हैं कि कई क्या मतलब एक आध दो लोग ही होते हैं जो बोलते हैं आप डेली डेली एक ही चीज़ दिखाते हो, कुछ नया दिखाओ। डेली डेली हम सेम चीज़ देख के बोर हो जाते हैं।
तो अब मैं इसमें कुछ नहीं कर सकती। अगर आपको बोरियत आती है तो मैं आपसे यही कहूँगी, अगर आपका मन नहीं करता है तो आप ना देखें, क्योंकि मेरा डेली रूटीन ही मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो मैं इसके अलावा आपको क्या ही दिखाऊँ, क्योंकि बच्चे स्कूल जाने वाले हैं, ना तो मैं डेली डेली घर के बाहर घूमने फिरने जा सकती हूँ, ना तो इतना फालतू का पैसा है और ना ही इतना टाइम है, क्योंकि बच्चों की पढ़ाई है, बच्चों को स्कूल जाना होता है। हस्बैंड की जॉब मेरी ऐसी है कि उनको संडे भी ऑफिस जाना पड़ता है, तो आप लोग सोचिए ऐसे में मैं कहाँ बाहर जाऊँ। बाकी घर का रूटीन ही है इसलिए मेरा, जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। कई लोग पसंद भी करते हैं, अब जो लोग नहीं करते, खैर मैं ये नहीं कहूँगी उनको गलत होता है, कई लोग सेम चीज़ देख के बोर भी हो जाते हैं, पर मेरा तो इसी चीज़ का चैनल है तो मैं आपके साथ अपना रूटीन ही शेयर कर सकती हूँ, क्योंकि वीडियो के लिए मैं डेली डेली बाहर नहीं जा सकती। क्योंकि अगर एक सिंगल बॉयज़ होते हैं जो बैचलर होते हैं तो वो लोग भी हफ्ते में एक बार बाहर घूमने जा सकते हैं, पर हम लेडीज़, हम हाउसवाइफ को इतनी छुट्टी ही नहीं होती है, हमें तो एक संडे की भी छुट्टी नहीं मिलती, तो हम बाहर कहाँ जाएंगे घूमने के लिए। साथ में बच्चे छोटे हैं, बच्चों के पास एक सेकंड का भी टाइम नहीं होता। सुबह उठ के उनको स्कूल जाना होता है, स्कूल से आए, लंच वगैरह करा, फिर सीधा ट्यूशन गए, ट्यूशन से आए, एक डेढ़ घंटा खेला, फिर उसके बाद इवनिंग टाइम में फिर से वो अपनी स्टडी करने बैठ जाते हैं, फिर वही खाना खाया और नौ बजे तक मेरे बच्चे रात को सो जाते हैं। तो मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं डेली डेली बाहर जाऊं घूमने के लिए, उसके लिए I am so sorry अगर आपको पसंद नहीं आते हैं तो मैं इसमें कुछ नहीं कर सकती हूँ। फ़िलहाल चलिए जी, मैंने यहाँ पे गर्मा गर्म पूड़ियाँ छान ली थी और सबको दे दिया है नाश्ता करने के लिए। मेरे भी दोनों बच्चे नहा धो के तैयार हो गए थे और मैंने तो खैर जल्दी ही नहा लिया था आज। बस अब यहाँ पे सभी लोग नाश्ता एंजॉय करेंगे अपना। मैं चली गई थी इस टाइम पे दिया बाती करने। मैंने दिया बाती नहीं करी थी सुबह, क्योंकि जब तक घर की सफाई ना होना तब तक दिया बाती करने में मज़ा नहीं आता ना, अच्छा नहीं लगता ना। जैसे पूरा घर साफ़ हो, आपने नहा धो तो लिया है पर घर पूरा फैल रखा है, आप दिया बाती कर रहे हो तो ऐसे मुझे नहीं अच्छा लगता। तो मैंने अपने मंदिर की भी क्लीनिंग करनी थी आज, तो पहले मैंने मंदिर साफ़ करा, उसके बाद मैं फिर वही हाथ मुँह धोया दोबारा से, फिर मैंने दिया बाती कर लिया था। इस टाइम पे मैं दिया बाती करने चली गई थी, तो इन सबको मैंने बोला आप लोग नाश्ता करो, मैं जल्दी से दिया जलाती हूँ, उसके बाद हम लोग राखी पे मिलेंगे सीधा। डेढ़ बजे का ये टाइम हो गया था, डेढ़ से दो बज गए थे। इस बीच में मैंने लंच भी बना लिया था, क्योंकि राखी का मुहूर्त आज ऐसा था कि काम सारे निपट गए थे, तो दो बज गए होंगे। दो बजे यहाँ पे बच्चों ने एक दूसरे को राखी बांधी है, तो तीनों बच्चों को बिठा दिया है, निक्की है, अक्रिश और आरू, यानी कि मेरी बेटी आरोही। तो बस इन तीनों को बिठा दिया है राखी बांधने के लिए। और चाहे कम हो ज़्यादा, जितना भी हो आपका परिवार, तो हर चीज़ को ना आपको एंजॉय करना चाहिए। सुबह से ना मेरा मन तो आज घर पे था ही नहीं, मेरा मन बस मेरे मायके में था। मेरे को सुबह से याद आ रही थी आज काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि सभी लोग राखी के दिन ना बहुत ज़्यादा रौनक होती है मायके में। हम चार बहनें हैं, आपको पता ही है, एक भैया हैं और सब लोग राखी पे मिलते हैं। कितने दिन पहले से ही ना प्लानिंग हो जाती थी कि तुझे क्या पहनना है, मैं ये पहन रही हूँ या फिर तूने क्या ख़रीदा है राखी के लिए। तो ये सारी चीज़ें होती रहती थी, पर नहीं जा पाते अब हर बार, क्योंकि बहुत दूर दूर हो गए सभी लोग, पॉसिबल ही नहीं हो पाता हर बार जाना। मन बहुत कर रहा था, आज मेरा मन बहुत उदास था, बार बार मुझे सबकी याद आ रही थी। खैर क्या कर सकते हैं, बच्चों के लिए भी सोचना पड़ता है ना, क्योंकि एक बार जब लड़की की शादी हो जाती है तो उसे फिर खुद से पहले अपने घर परिवार के बारे में सोचना पड़ता है, क्योंकि हस्बैंड का ऑफिस भी होता है, तो नहीं हो पाता है पॉसिबल। तो खैर चलिए, यहाँ पे बच्चों ने राखी बांध ली, बिट्टू ने अक्रिस को राखी बांध दी है, एक एक करके अभी राखी बांधेंगे। और आप लोगों ने कब राखी बांधी मुझे ये भी बताना। हमारे यहाँ पे तो ना आजकल मतलब हर त्यौहार का ना बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाता है, कोई बोलता है आज है, कोई बोलता है कल है, बस यही रहता है हर बार। इस बार तो खैर सुबह किसी ने ही नहीं बांधी शायद, जहाँ तक मुझे पता है, क्योंकि इस बार कुछ भद्र बताया था। तो ऐसे में कौन अपने भाई बहनों को राखी बांधेगा। कोई भी काम हो, सब कोई, हर कोई चाहता है ना कि सही मुहूर्त में हम हर काम को करें। तो इसीलिए हम लोगों ने भी सोचा चलिए कोई बात नहीं, अगर डेढ़ बजे के बाद ही बांधनी है तो डेढ़ बजे के बाद ही हम लोग बांधेंगे। और ये सारी चीज़ें पंडित जी से कंफर्म कराने के बाद ही मन को ना तसल्ली मिलती है। तो हमने पंडित जी से कंफर्म कर लिया था, तो उन्होंने भी बोल दिया था कि आप डेढ़ बजे के बाद ही राखी बांधना शुरू करना। हमने कहा चलिए जैसा पंडित जी ने कहा ना हम वैसा ही करेंगे। यहाँ पे देखिए जी राखी का त्यौहार भी सेलिब्रेट हो गया है। उसके बाद मैंने बच्चों की कुछ फ़ोटोज़ क्लिक करी थी, तो फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करी, उसके बाद बच्चों ने तो बांध ली थी। अब यहाँ पे देवरानी जी और मैं भी एक दूसरे को राखी बांध लेंगे, क्योंकि त्यौहार का दिन होता है तो त्यौहार के दिन कलाई सुनी होना तो अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए हम हर साल एक दूसरे को राखी बांध लेते हैं। जब भी मैं अपने मायके नहीं जा पाती तो हम एक दूसरे को ही राखी बांध लेते हैं, क्योंकि फिर त्यौहार के दिन कलाई सुनी बिल्कुल नहीं अच्छी लगती। तो हमने एक, एक दूसरे को राखी बांधी। उसके बाद फिर हमने क्या करा, कुछ नहीं, बस बैठे रहे क्योंकि लंच बन गया था। फिर हमने लंच वगैरह करा, तीन बजे हम लोगों ने लंच करा था, क्योंकि त्यौहार को जब सेलिब्रेट करने बैठो ना तो बच्चों के साथ तो और ज़्यादा टाइम लग जाता है। यहाँ पे फिर हमने अपना लंच वगैरह करा तीन बजे, और शाम के टाइम फिर देवर जी लोग चले भी गए थे, क्योंकि फिर नेक्स्ट डे निक्की का स्कूल भी था। तो मैंने तो उनको बोला भी आज रुक जाओ, पर उन लोगों ने बोला नहीं हमें जाना है क्योंकि निक्की का स्कूल है। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, तो वो लोग भी चले गए थे फिर शाम के टाइम। और मन फिर मेरा ना और ज़्यादा उनके जाने के बाद और उदास सा हो गया था, क्योंकि त्यौहार का दिन था ना, तो एकदम घर में फिर इतना ज़्यादा सूना सूना लग रहा था, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। खैर चलिए क्या कर सकते हैं, अपना घर परिवार भी देखना है हर किसी को। फ़िलहाल इसी के साथ ही आज की वीडियो को भी एंड करूँगी यहीं पर ही मैं। उम्मीद करूँगी आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना।
मैं आप सबसे मिलूंगी अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोग अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। Bye bye and take care.